Hello everyone, this is Neha, welcome back to the channel. Hope you all are doing great. तो बच्चा देखो, अभी तक हम लोगों ने बीएसटी के हमारे छह चैप्टर्स कंप्लीट कर लिए। मैक्रो के अंदर भी हम लोगों ने तीन यूनिट्स हमारी कंप्लीट कर ली, लास्ट की दो यूनिट्स और रहती हैं। इंडियन इको के अंदर हम लोगों ने आठ में से पांच चैप्टर्स हमारे कंप्लीट कर लिए। अब आज हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं हमारा बीएसटी का chapter number seventh directing. Plus देखो, जितने भी मैं नोट्स यहाँ पर यूज कर रही हूँ बीएसटी के, ये सारे नोट्स मैंने आपकी NCERT से बनाया, तो बहुत ही शानदार नोट्स है। और मैं पहले भी आपको बता चुकी हूँ कि बीएसटी के लिए एक बार NCERT रीड करना बहुत इंपॉर्टेंट है, तभी आप केस स्टडी सॉल्व कर सकते हो। तो अगर आप इन नोट्स को प्रिपेयर कर रहे हो, इन नोट्स से पढ़ रहे हो, तो आपको अलग से NCERT रीड करने की रिक्वायरमेंट नहीं होगी। और ये जितने भी नोट्स हैं, ये सारे नोट्स मैंने एप्लीकेशन पर अपलोड कर दिए हैं, फुल कोर्स के प्रिंटेबल नोट्स हैं, तो आप वहां से एक्सेस कर सकते हो। शुरू करते हैं हम लोग हमारा चैप्टर। तो देखो क्या नाम है चैप्टर का, directing. देखो हमें पता है मैनेजमेंट के कितने फंक्शंस होते हैं, पांच फंक्शंस होते हैं। कौन कौन से? Planning, organising, staffing, directing and controlling. तो देखो पहला फंक्शन है प्लानिंग, जिसके अंदर मैनेजर्स प्लान बनाते हैं, मतलब एडवांस में डिसाइड करते हैं what to do, how to do, when to do and from whom to do. तो देखो प्लानिंग में क्या होता है, प्लानिंग में सिर्फ प्लान बनाया जा रहा है, एक बेस तैयार करा जा रहा है, एडवांस में सोचा जा रहा है कि फ्यूचर में क्या करना है, कैसे करना है, कब करना है और कौन सा काम किससे करवाना है। ठीक है भाई, बेस तैयार कर लिया। ऑर्गेनाइजिंग के अंदर सारी चीजों को ऑर्गेनाइज करा जाता है, सारे रिसोर्सेज को अरेंज करा जाएगा, डिपार्टमेंट्स बनाए जाते हैं। तो ये जो अरेंजमेंट से रिलेटेड काम है, डिपार्टमेंट्स बनाने का काम है, ये किसके अंदर आ गया हमारा, ऑर्गेनाइजिंग के अंदर। देन थर्ड फंक्शन आता है हमारे पास में स्टाफिंग। स्टाफिंग मतलब पूरा का पूरा जो स्टाफ से रिलेटेड काम होता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, स्टाफिंग। कि सबसे पहले तो लोगों को अट्रैक्ट करना कि आओ भाई हमारे यहाँ पर वैकेंसी है, आप आकर अप्लाई करो। बहुत सारे लोग अप्लाई करेंगे, उनमें से बेस्ट कैंडिडेट्स को सिलेक्ट करना, वही प्रॉपर इंटरव्यू वगैरह लेना, जिन लोगों को सिलेक्ट करा है उन्हें ट्रेनिंग प्रोवाइड करना, उनका प्रमोशन वगैरह, ये सारी चीजें किसके अंदर आ गई, स्टाफिंग के अंदर। अब हमारे पास में आता है मैनेजमेंट का हमारा फोर्थ फंक्शन। देखो स्टाफ आ गया, लेकिन स्टाफ काम कब करेगा? जब स्टाफ को बताया जाएगा कि तुझे क्या काम करना है, काम को कैसे करना है। तो directing का मतलब है अपने स्टाफ को डायरेक्शन दिखाना, अपने एम्प्लॉयज को डायरेक्शन दिखाना कि तुम्हें कौन से डायरेक्शन में जाना है, उन्हें बताना कि उन्हें क्या काम करना है, काम कैसे करना है। तो ये जो इंस्ट्रक्शंस देने से रिलेटेड काम है, स्टाफ को गाइड करना, स्टाफ को इंस्ट्रक्शंस देना। जब हमारा स्टाफ बेचारा डीमोटिवेटेड फील कर रहा है, उसे मोटिवेट करना कि अगर तू अपना बेस्ट देगा ना, अगर टारगेट को अचीव करेगा तो तुझे प्रमोशन दिया जाएगा, तेरी सैलरी में इंक्रीमेंट देखने को मिलेगा।
अपने स्टाफ को लीड करना। एक जो अच्छा मैनेजर होता है ना, वो सिर्फ मैनेजर ही नहीं होता, वो लीडर भी होता है। वो अपने स्टाफ को लीड करता है, एक सही रास्ते पर लेकर जाता है ताकि ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स को अचीव करा जा सके। तो कुल मिला के directing का मतलब है अपने एम्प्लॉयज को डायरेक्शन देना, उन्हें गाइड करना, उन्हें मोटिवेट करना, उनके साथ में अच्छे से कम्युनिकेट करना, और तो और उन्हें सुपरवाइज भी करना। जब एम्प्लॉयज काम कर रहे हैं तो उन पर नज़र रखना कि ये सही ते, सही से तो कर रहे हैं ना काम को, अपना बेस्ट तो दे रहे हैं ना, काम को जैसे बताया था वैसे तो कर रहे हैं ना। ये सारी चीज़ें किसके अंदर आती हैं? directing के अंदर। समझ में आ गया? वही लिखा है, directing refers to the process of instructing. Directing के अंदर जो मैनेजर्स हैं वो अपने एम्प्लॉयज को क्या करेंगे? इंस्ट्रक्ट करेंगे, उन्हें इंस्ट्रक्शंस देंगे कि क्या करना है, काम को कैसे करना है। टाइम टू टाइम अगर एम्प्लॉयज को कोई दिक्कत होती है तो उन्हें गाइडेंस प्रोवाइड करेंगे, उन्हें गाइड करा जाएगा। एम्प्लॉयज की काउंसलिंग होती है, उन्हें बेस्ट सजेशंस दिए जाते हैं, उनकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करा जाता है। जब एम्प्लॉय हमारा डीमोटिवेट फील कर रहा है तो उसे मोटिवेशन देना। और एक अच्छा मैनेजर हमेशा एक अच्छा लीडर भी होता है, वो अपने एम्प्लॉयज़ को एक सही रास्ते पर लेकर जाता है। अगर एम्प्लॉयज़ का एटीट्यूड नेगेटिव है तो उसे पॉजिटिव एटीट्यूड में कन्वर्ट करना, ये सब क्यों करा जाता है? ताकि ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स को अचीव करा जा सके। इसी पूरे प्रोसेस को क्या बोला जाता है? directing. चमका अच्छे से, इजी पीजी है। अब देखो अर्नेस्ट डेल क्या कहते हैं, directing is telling people what to do. Directing का सिंपल सा मतलब है एम्प्लॉयज को बताना कि तुम्हें क्या करना है, क्या काम करना है, काम को कैसे करना है। And seeing that they do it to the best of their ability, और देखना वो उस काम में अपना बेस्ट दे रहे हैं ना, जैसे उन्हें बताया गया था वो काम को उस तरह से कर रहे हैं ना। इसी पूरे प्रोसेस को क्या बोला जाता है? directing. समझ में आ गया अच्छे से? तो देखो directing का मीनिंग हमारा क्लियर हो गया। अब हम बात करते हैं कि directing के क्या-क्या फीचर्स होते हैं। आप फीचर्स भी बोल सकते हो, कैरेक्टरिस्टिक्स भी बोल सकते हो, नेचर भी बोल सकते हो, मतलब कुल मिला के directing की विशेषता। सबसे पहली बात है directing इनिशिएट्स एक्शन। directing से एक्शन की शुरुआत होती है, यानी कि काम की शुरुआत होती है। देखो प्लानिंग के अंदर हम लोगों ने कुछ नहीं करा है, प्लानिंग के अंदर हम लोगों ने सिर्फ प्लान बनाया है, मेंटल एक्सरसाइज है, दिमाग में डिसाइड करा है क्या करना है, कैसे करना है, कब करना है और कौन सा काम किससे करवाना है। तो प्लानिंग में हम लोगों ने सिर्फ एक बेस तैयार करा है। ऑर्गेनाइजिंग के अंदर भी हम सारी चीजों को अरेंज कर रहे हैं, डिपार्टमेंट्स बना रहे हैं। स्टाफ में हम स्टाफ को लेकर आए हैं, लेकिन स्टाफ काम करना तब चालू करेगा जब हम स्टाफ को डायरेक्शन देंगे, उसे इंस्ट्रक्शंस देंगे, उसे बताएंगे कि क्या करना है, कैसे करना है। सो directing से काम की शुरुआत होती है। Directing is a key managerial function, बहुत इंपॉर्टेंट काम है। Other functions prepare a base और setting for action. जो बाकी के फंक्शंस है वो सिर्फ एक बेस तैयार कर रहे हैं, जैसे प्लानिंग एक बेस तैयार कर रहा है, लेकिन directing initiates action in the organisation. By giving instructions और directions the managers get the work started in the organisation. Organisation में काम सिर्फ तभी शुरू होगा जब मैनेजर्स अपने एम्प्लॉयज को इंस्ट्रक्शंस देंगे, उन्हें डायरेक्शन देंगे, उन्हें बताएंगे क्या करना है, कैसे करना है। पहला पॉइंट याद हो गया, साथ साथ में याद करते जाओ और कमेंट्स में लिखते जाओ। सेकंड है directing takes place at every level of management. ये तो हम हर जगह पढ़ते हुए आ रहे हैं। directing क्या है? एक परवेसिव फंक्शन है। कैसा फंक्शन है? परवेसिव फंक्शन है, यानी कि directing हर जगह देखा जाता है, हर लेवल ऑफ मैनेजमेंट directing करेगा। जैसे देखो जो टॉप लेवल मैनेजर्स हैं वो किसे डायरेक्शन देंगे? इंस्ट्रक्शंस देंगे। मिडिल लेवल मैनेजर्स को। मिडिल लेवल मैनेजर्स किसे डायरेक्शन देंगे? लोअर लेवल मैनेजर्स को। लोअर लेवल मैनेजर्स के नीचे आ जाते हैं सुपरवाइजर्स, जो वर्कर्स पर नजर रखते हैं। उसके नीचे आते हैं हमारे वर्कर्स। तो हर लेवल पर directing फंक्शन परफॉर्म करा जाता है। It is a pervasive function. Every manager, चाहे वो टॉप एग्जीक्यूटिव हो, सीईओ हो, चाहे वो एक सुपरवाइजर हो, हर कोई directing फंक्शन को परफॉर्म करता है। मतलब जहां पर भी सुपीरियर सबॉर्डिनेट रिलेशनशिप है ना, सुपीरियर कौन होता है? बॉस होता है। सबॉर्डिनेट कौन है? जो बॉस के अंडर काम कर रहा है, जो सुपीरियर के अंडर काम कर रहा है। तो जहां पर भी सुपीरियर सबॉर्डिनेट रिलेशनशिप होगा वहां पर directing होगी। सुपीरियर हमेशा अपने सबॉर्डिनेट को क्या करता है? डायरेक्शन देता है। दो पॉइंट्स याद हो गए, directing initiates action, directing takes place at every level of management. Third आता है directing is a continuous function. बिल्कुल directing एक कॉन्टिन्यूअस एक्टिविटी है, मतलब जब तक हमारा ऑर्गेनाइजेशन चलेगा ना, जब तक ऑर्गेनाइजेशन बंद नहीं हो जाता, खत्म नहीं हो जाता, तब तक directing फंक्शन चलेगा। It takes place throughout the life of the organisation. अब देखो चाहे मैनेजर्स आए चाहे मैनेजर्स जाए, मैनेजर्स बदलते रहे, मैनेजर्स बदलते रहते हैं, लेकिन directing फंक्शन हमारा चलता रहता है। तो वही लिखा है, the managers may change but the directing function process continues because without direction the organisational activities can not continue further. क्योंकि डायरेक्शन नहीं होगा, directing एक्टिविटी नहीं होगी, तो कहीं ना कहीं एम्प्लॉयज काम नहीं कर पाएंगे। अब देखो ऐसा है, एक मैनेजर ने मान लो डायरेक्शंस दे दी, एक मैनेजर ने इंस्ट्रक्शंस दे दिए, ऑर्डर्स दे दिए, इसी के साथ में directing फंक्शन खत्म नहीं होता। आपने ऑर्डर्स इंस्ट्रक्शंस दे दिए, उसके बाद में भी तो कंटिन्यूअसली एम्प्लॉयज को गाइड करना पड़ता है, उन्हें सुपरवाइज करना पड़ता है, यानी कि चेक करना पड़ता है वो काम को सही तरीके से तो कर रहे हैं ना। बंदा डीमोटिवेट फील कर रहा है तो उसे मोटिवेट करना पड़ेगा। तो अब manager can not just rest after issuing orders और इंस्ट्रक्शंस, इसी के साथ में directing फंक्शन खत्म नहीं होता। He has to continuously guide, supervise यानी कि नजर रखनी पड़ेगी, एंड मोटिवेट हिज सबॉर्डिनेट्स। तीसरा भी क्लियर हो गया। फोर्थ आता है directing flows from top to bottom. ये एक तरह से हम लोगों ने पीछे भी देखा था।
directing फंक्शन जो है वो कैसे फ्लो कर रहा है? टॉप टू बॉटम। इसका मतलब टॉप लेवल मैनेजर्स किसको डायरेक्शन देंगे? मिडिल लेवल मैनेजर्स को। मिडिल लेवल मैनेजर्स किसको डायरेक्शन देंगे? Lower level managers. Lower level managers किसको डायरेक्शन दे रहे हैं? एक तरह से समझ लो वर्कर्स को। तो ये टॉप टू बॉटम फॉलो कर रहा है, यानी कि जो ऑर्गेनाइजेशनल हायरार्की होती है उस हायरार्की को फॉलो कर रहा है। Directing starts from the top level and flows to the lower level organizational hierarchy. It means that every manager can direct his immediate subordinate. हर मैनेजर अपने इमीडिएट सबॉर्डिनेट को क्या देगा? डायरेक्शन देगा। और हर सबॉर्डिनेट अपने इमीडिएट बॉस यानी कि इमीडिएट सुपीरियर से डायरेक्शन लेता है, इंस्ट्रक्शंस लेता है। चमक गया अच्छे से। उसके बाद में है परफॉर्मेंस ओरिएंटेड। देखो अगर हम NCERT की बात करें तो NCERT में सिर्फ चार ही पॉइंट्स हैं, लेकिन आपकी रेफरेंस बुक्स में दो पॉइंट्स एक्स्ट्रा हैं तो वो भी हम कवर कर रहे हैं। directing फंक्शन क्या है? परफॉर्मेंस ओरिएंटेड है। प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग, ये सिर्फ क्या कर रहा था? एक बेस तैयार कर रहा था, लेकिन डायरेक्शन से एक्शन की शुरुआत होती है, काम की शुरुआत होती है। तो directing फंक्शन क्या है? परफॉर्मेंस ओरिएंटेड है। directing का मेन मकसद ही ये है कि काम एफिशिएंसी के साथ में हो और काम इफेक्टिवली पूरा होना चाहिए, काम टाइम पर कंप्लीट हो जाए, एफिशिएंसी होनी चाहिए कि काम इस तरह से हो कि काम को करने की कॉस्ट कम से कम आ रही है, हमें बेस्ट रिजल्ट्स मिल रहे हैं। तो directing फंक्शन के थ्रू ही हम लोगों ने जो प्लान बनाया है उस प्लान को हम एक्चुअल परफॉर्मेंस में कन्वर्ट कर सकते हैं। परफॉर्मेंस ओरिएंटेड है। और लास्ट है directing क्या है? एक ह्यूमन एलिमेंट है, यानी कि ह्यूमन बीइंग से रिलेटेड है। directing फंक्शन के अंदर जो मैनेजर्स हैं वो कहीं ना कहीं ह्यूमन बिहेवियर को स्टडी करते हैं कि किस बंदे को हम कैसे मोटिवेट कर सकते हैं। एम्प्लॉयज़ के बिहेवियर को मोल्ड यानी कि उनके बिहेवियर को चेंज करने की कोशिश करी जाती है। अगर एम्प्लॉयज़ का एटीट्यूड नेगेटिव है तो उसे पॉजिटिव में कन्वर्ट करा जाएगा। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर इंटरपर्सनल रिलेशंस इंप्रूव होते हैं। मैम किसके इंटरपर्सनल रिलेशंस? सुपीरियर्स और सबॉर्डिनेट्स के रिलेशंस इंप्रूव होते हैं। एम्प्लॉयज़ को मोटिवेट करा जाता है कि वो अपना बेस्ट दे सके। तो ये जो पूरा का पूरा काम है वो सिर्फ और सिर्फ किससे रिलेटेड है? ह्यूमन बिहेवियर से रिलेटेड है। So directing is a human element. आगे अच्छे से समझ में छह पॉइंट्स हो गए हमारे। Directing initiates action, it takes place at every level of management, continuous function है, टॉप टू बॉटम फ्लो करता है, परफॉर्मेंस ओरिएंटेड है और ह्यूमन एलिमेंट है। अगर याद हो गए तो प्लीज मुझे ये सारे के सारे कैरेक्टरिस्टिक्स कमेंट्स में लिख दो। अगला देखो अब आता है हमारे पास में Importance of directing. इंपॉर्टेंस भी बोल सकते हो और इसे आप सिग्निफिकेंस भी बोल सकते हो, कुछ भी बोल सकते हो। एक बार ऐसे ही बता देती हूँ, देन डिटेल में डिस्कस करेंगे। directing से एक्शन की शुरुआत होती है, पीछे भी पढ़ा था।
It integrates employees effort. देखो ऑर्गेनाइजेशन में बहुत सारे एम्प्लॉयज़ हैं, हर किसी की अपनी अपनी पोस्ट है, हर किसी के पास में अलग अथॉरिटी है, अलग रिस्पॉन्सिबिलिटी है, हर कोई अलग अलग डायरेक्शन में जा रहा है, लेकिन उन सब के एफर्ट्स को एक साथ लेकर चलना ताकि हम ऑर्गेनाइजेशन के कॉमन गोल्स को अचीव कर सके, ये directing की इंपॉर्टेंस है। directing फंक्शन के थ्रू एम्प्लॉयज़ को मोटिवेट करा जाता है। directing से हम ऑर्गेनाइजेशन में चेंज लेकर आ सकते हैं। नॉर्मली क्या होता है, जब ऑर्गेनाइजेशन कोई चेंज लेकर आना चाहता है ना, तो एम्प्लॉयज़ रेजिस्ट करते हैं, वो बोलते हैं नहीं नहीं हम इस चेंज को एक्सेप्ट नहीं करेंगे। उसमें एक अच्छा मैनेजर अपने एम्प्लॉयज़ को डायरेक्शन देता है, उन्हें मोटिवेट करता है कि जो हम चेंज लेकर आ रहे हैं वो आपके लिए भी अच्छा है, तो चेंजेस हम लेकर आ सकते हैं। और directing फंक्शन के थ्रू ही ऑर्गेनाइजेशन में एक स्टेबिलिटी रहती है, आपस में केओस, लड़ाई झगड़े नहीं होते, ऑर्गेनाइजेशन में एक बैलेंस रहता है। तो पहला वही है to initiate action. The employees in the organisation start working only when they get instructions and directions from their superiors. Employees काम तभी करेंगे जब उनके सुपीरियर्स उन्हें डायरेक्शन देंगे, उन्हें इंस्ट्रक्शंस देंगे। और directing फंक्शन ये भी मेक श्योर करके रखता है कि यूनिटी इन डायरेक्शन हो, जितने भी एम्प्लॉयज़ हैं वो एक डायरेक्शन में जाएं, इधर उधर ना जाए, एक डायरेक्शन में जाए, ताकि ऑर्गेनाइजेशन के कॉमन गोल्स को अचीव करा जा सके। एक्शन की शुरुआत होती है। To integrate employees efforts, integrate मतलब इकट्ठा करके चलना। Directing integrates employees efforts in the organisation in such a way that every individual effort contributes to the organisational performance. एक ऑर्गेनाइजेशन में बहुत सारे अलग-अलग एम्प्लॉयज़ हैं, हर किसी के पास में अलग-अलग लेवल ऑफ अथॉरिटी है, अलग-अलग उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, हर कोई अपने काम को बेस्ट समझता है। तो उन सब के एफर्ट्स को इंटीग्रेट करना, उन्हें एक साथ लेकर चलना ताकि ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स को अचीव करा जा सके, वही क्या है, directing है। तो directing से एम्प्लॉयज के एफर्ट्स को इंटीग्रेट करते हैं। It ensures that the individuals work for organisational goal, ताकि सारे इंडिविजुअल्स किस लिए काम करें, ताकि ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स को अचीव कर सके। थर्ड है means of motivation. Directing function does not only mean giving orders to the subordinates, बहुत सही बात है। directing का मतलब सिर्फ अपने सबॉर्डिनेट्स को ऑर्डर्स, इंस्ट्रक्शंस देना ही नहीं होता। It also includes motivating the employees to perform to their best. Directing function के अंदर एम्प्लॉयज़ को मोटिवेट करा जाता है कि तुम अपना बेस्ट दो, अगर तुम अपना बेस्ट दोगे तो वही है, तुम्हारा प्रमोशन होगा, तुम्हें इंक्रीमेंट मिलेगी, तुम्हारी वाहवाही होगी। तो इसकी वजह से कहीं ना कहीं एम्प्लॉय को एक बिलोंगिंगनेस वाली फीलिंग आती है, वो एनकरेज होता है कि वो अपना बेस्ट दे सके। टू फैसिलिटेट चेंज, अगर हम directing फंक्शन परफॉर्म कर रहे हैं, हम मतलब मैनेजर्स, तो ऑर्गेनाइजेशन में चेंजेस लेकर आना पॉसिबल है। देखो नॉर्मली अगर ऑर्गेनाइजेशन कोई चेंज लेकर आना चाहता है ना, तो एम्प्लॉयज हमेशा रेजिस्ट करते हैं। मुझे ध्यान है कोविड के टाइम पर मैं एक स्कूल में पढ़ाया करती थी, तो कोविड के टाइम पर ऐसा हुआ कि हमें सारी चीज़ें ऑनलाइन करनी पड़ेंगी, अब से टीचर्स को ऑनलाइन पढ़ाना होगा। तो बहुत सारे एज्ड टीचर्स थे जिनके पास में लैपटॉप्स नहीं थे, उनके घर में वाईफाई नहीं थे, या फिर वो टेक्नोलॉजी से इतना अवेयर नहीं थे, तो वो रेजिस्ट कर रहे थे कि हम तो ऑनलाइन नहीं पढ़ाएंगे, हम तो ऑफलाइन ही पढ़ाएंगे। वो टीचर्स रेजिस्ट कर रहे थे। अब ऐसे में हमारे कोऑर्डिनेटर, हमारे प्रिंसिपल्स ने क्या करा, उन प्रिंसिपल ने और कोऑर्डिनेटर्स ने क्या करा, उन टीचर्स को मोटिवेट करा कि अगर आप ऑनलाइन पढ़ाओगे it is good for you, आप घर पर रहोगे, आपको कंटिन्यू आपकी सैलरी मिलती रहेगी, प्लस आपकी स्किल्स और ब्रशअप होगी, आप टेक्नोलॉजी सीखोगे तो आप अपग्रेड होगे, this is good for you. तो वही है, इस तरह से मैनेजर्स अपने एम्प्लॉयज़ को डायरेक्शन देते हैं, उन्हें मोटिवेट करते हैं, उनके नेगेटिव एटीट्यूड को पॉजिटिव में कन्वर्ट करते हैं ताकि चेंजेस लेकर आना पॉसिबल हो जाए। तो वही लिखा है, generally the employees hesitate in accepting the changes, but through directing function the changes can be implemented more easily as while giving direction the supervisors guide the subordinates that the changes are better for them also. Directing function के थ्रू ही जो सुपीरियर्स हैं, जो सुपरवाइजर्स हैं, वो अपने सबॉर्डिनेट्स को डायरेक्शन देते हैं कि जो चेंजेस हम लेकर आ रहे हैं ना, ये सिर्फ ऑर्गेनाइजेशन के लिए अच्छा नहीं है, इसकी वजह से आपको भी फायदा होगा। समझ में आया? और लास्ट है bring stability and balance in the organisation. Directing function के थ्रू ही ऑर्गेनाइजेशन में स्टेबिलिटी रहती है, बैलेंस रहता है। Effective directing helps in bringing stability and balance in the organisation. Generally when the employees are working at different levels, they develop different attitudes and the balance between their attitudes is made by directing function. देखो ऑर्गेनाइजेशन में जब लोग अलग-अलग जॉब पोजीशंस पर काम कर रहे हैं, किसी के पास में ज़्यादा पावर है, ज़्यादा अथॉरिटी है, किसी की रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़्यादा है, उसकी पे ज़्यादा है, किसी के पास में कम पावर है, कम रिस्पॉन्सिबिलिटी है, तो लोगों के एटीट्यूड में एक चेंज आ जाता है। हर कोई अपने काम को बेस्ट समझता है, दूसरे के काम को इंपॉर्टेंस नहीं देता। तो उनके एटीट्यूड्स में एक बैलेंस लेकर आना, आपस में लोगों के बीच में एक प्रॉपर कोऑपरेशन होना चाहिए, है ना, एक कमिटमेंट होना चाहिए, अलग-अलग डिपार्टमेंट्स, ग्रुप ऑफ लोगों के बीच में एक प्रॉपर कोऑपरेशन, तालमेल लेकर आने का काम किसका है, directing का। तो it fosters cooperation and commitment among various groups, activities and departments. हो गया, समझ में आ गया? तो पांच पॉइंट्स हम लोगों ने देखे। एक्शन की शुरुआत होती है, एम्प्लॉयज़ के एफर्ट्स को इंटीग्रेट करना, एम्प्लॉयज़ को मोटिवेट कर सकते हैं, चेंजेस लेकर आ सकते हैं और ऑर्गेनाइजेशन में स्टेबिलिटी रहती है, बैलेंस रहता है। तो इतना हम लोगों ने पढ़ लिया। अब कल की क्लास में हम लोग क्या पढ़ेंगे? देखो directing के चार एलिमेंट्स हैं, supervision, motivation, communication and leadership. Supervision का सिर्फ मीनिंग देखना है, वो हमारे कोर्स का पार्ट नहीं है। तो कल की क्लास में सुपरविजन का मीनिंग और साथ में मोटिवेशन जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है वो हम कंप्लीट करेंगे। यहाँ तक का अच्छे से पढ़ के रखना, ये जो इंपॉर्टेंस और फीचर्स मैंने बताए हैं इन्हें याद करके कमेंट्स में लिख देना। I will see you tomorrow, lots of love, bye bye.